आज की जमाने में कोई किसी की मदद नहीं करता भाई साब आपने मेरी इतनी मदद करती आई लब यू यार भावी जी पाई लागो वो क्या है ना भावी आज कल महेंगाई इतनी जादा बढ़ गई है कि पेट्रोल का पैसा बचाने के लिए ऐसे एंट्री करना पड़ रहा है खेर भावी मेरी एंट्री का तरीका आज बहुत अलग है लेकिन मेरे ख़बर सुनाने का तरीका वैसा ही तो एक काम करिए ना भावी आप आज की स्पेशल खबरे देखिए तब तक मैं इन भाई साब को थोड़ा आगे तक छोड़ क्या आता हूं चलिए भाई साब मैं आपको आगे तक छोड़ दिए रास्ता भूल गए तो है बटक बटक गई तो क्या होगा लाल जोड़े में नेतिक संगनाची अक्षरा जगी रख रहा है गोपी का खयार फ्रेम ने उठाया सिमर की परवरिश परसवार बिहान वानी की बढ़ी नजदी खिया रमा निशिता की शादी की जोरो पर है तयारी क्या नागिन से शादी करना पड़ेगा रौकी को भारी और सुरत चकोर के बीच प्यार की शिरुवार यह मर्द कितने मतलबी होते हैं देखो सीरियल यह रिष्टा के अंदर जहां एक तरफ घर की लेडिस ने करवा चौद का वरत रखा हुआ है वहीं दूसरी तरफ घर के मर्द पार्टी कर रहे हैं पार्टी बाई साब एक बात कहू अगर गुस्से में आकर घर की लेडिस न तो आपका तो पता नहीं अगले साल कवों की पार्टी धरूर हो जाएगी अगले साल कवों की पार्टी धरूर हो जाएगी नेतिक अक्षरा के घर में करवा चौद का जश्न इस बार घर के मर्दों का देखने को मिलेगा टश्न अगर औरते हैं 16 श्रिंगार करके रेडी तो इस बार इन मुंडों ने भी लिया है एक दम पूल डूट वाला गेट अप दरसल इस मेक ओवर के पीछे है एक खास वज़र पती चाहते हैं अपनी पत्नियों को सर्प्राइज देना इसलिए वो करते हैं तयार ये स्पेशल परफॉर्मेंस हम सब आदमी अपनी बीवियों के लिए एक शो प्रेजेंट कर रहे हैं सब उनको एंटेटेंट करने की कोशिश कर रहे हैं और बस उसी के लिए यह है भाई वाँ आप लोगों का ये आइडिया तो काम कर गया और करवा चौद पर आपने अपनी बीवियों का मूड बना दिया तभी तो वो भी रही हैं आपके साथ जू और सब मिलकर कर रही हैं डान्स खूब हमारी पतीओं ने हमें सप्राइज दिया है तो मज़ा आ रहा है बस हम भी सब जूम रहे हैं और एंज्यॉई कर रहे हैं हम लोगों ने तो वरत रखा हुआ है इतना उचल कुछ नहीं कर सकते लेकिन इस बार हमें हमारे घर के जैंस ने बहुत बड़ा सप्राइज दिया है और उनका जोश देखकर थोड़ा बहुत हम लोगों ने भी हिल लिया अब डांस हो रहा हूँ और नायरा कुछ खास ना करे ऐसा कैसे हो सकता है भला तो देखिए नायरा का ये स्पेशल डांस जो नायरा ने किया है कार्तिक के नाम हाए तूटी सारी की सारी मैं भीरे इश्क में हुई आवारी मैं हाए तूटी सारी की सारी मैं कार्टिक की होती है थोड़ी लेट एंट्री और नायरा चाहती है कार्टिक से अपने दिल की बात कहना लेकिन हमेशा की तरहा दोनों नहीं कर पाते हैं बात और एक बार फिर समझ नहीं पाते एक दूसरे के ज़स्बात तरहा चाहती है तो उसकी खुशी का कोई थिकाना ही नहीं रहता और अभी वैसे ही नायरा की खुशी का कोई थिकाना नहीं है और अभी वैसे ही नायरा की भी खुशी का कोई थिकाना नहीं है और नायरा बस अब ऐसे भी करके कार्टिक को बताना चाहती है और वो बीच में ज आओक जब तुम साजना अंगना फूर के लेंगे तो वहीं दूसरी तरफ प्यार में ढूबी गायू का भूग के मारे है बुरा हाल अजीम आदम ने कार्टिक के लिए व्रज्जो रखा है बेचारी दादी कितना करती हैं खिलाने की कोशिश लेकिन गायू नहीं मानती उनकी एक भी बात चलिए देखते हैं किसके नसीब में आता है कार्टिक का प्यार और किसके प्यार की होती है हाल अलोक मिश्रा और संजीव के साथ गितिकापन मॉंबाई आइबिन सिविन सिरियल कसम में मलिका की महंदी हो रही है और मलिका की महंदी को देखकर तनू को बड़ी जलन मच रही है बाबी आप लोग अगली खबर देखोगे लेकिन मैं ये देखूँगा कि पहले काली क्या होती है महंदी या फिर जलन के मारे तनू हाथों में इन हाथों में लिखके महंदी से सजनक नू हाथों में इन हाथों में जिसे पढ़ती हूं मैं सुब हो शाण लग गई है मलिका के हातों में महंदी और इस महंदी में छिपा है मलिका का प्यार क्योंकि मलिका करती है रिशी से महबत पेशुमार और इसी महबत में रिशी के नाम का मलिका ने अपने हातों में आर लिखवा लिया है पूरी कोशिश हो रही है कि शादी ना हो ऐसे काफी लोग है इक शादी में लेकिन मलिका तो जो हैसो है वो वैसे बहुत excited रहती है और जब रिशी उसको propose करता है आके तो वो तो love season cloud 9 और बहुत खुश हो जाती है जो उसने expect भी नहीं किया होता और वो भी रिशी कहता है कि वैसे मलिका अपनी महंदी की रस्म के लिए काफी बंठन के रेडी हुई है खुबसूरत सा प्यारासा लहंगा कानों में जुमके माथे पर मांग्थी का और हाँ और चोटी में महकता हुआ गज्रा सच में मलिका ने तो जैसे अपने लुक से रिशी को घायल करने की ठाल दी यह बहुत ही कालरफुल लुक है इसलिए मुझे बहुत पसंदार है और वैसे मुझे इंडियन प्लोट्स पहनना बहुत मज़ा आता है तो इसलिए मैं और बीज़ ज़दा एक्साइटी हूँ मुझे फूल यह मोग्रे माले जो फूल होते हैं बहुत पसंदे इसकी खुश्बू तो जब यह कुछ इंडियन पहनने का या शाली डाइब का कोई सीक्वेंस आता है तो मैं हमेशा एक ना एक लुक में जरूर चोटी बना के या कुछ करके यह फूल जरूर डालते हूँ खुदर रिशी अपने ही दुनिया में है खोया हुआ वो मलिका के हो जाएं या तनू के बन जाएं इसी कंफ्यूजिन में पिस रहे हैं बिचारे रिशी जादा सोचे मतले किना काली मा के आशुरवास से आपका और तनू का मिलन जरूर होगा क्योंकि हमने सुना है कि ठीक आपकी और मलिका की शादी के वक्त तनू भी दुलहन बन कर आएंगी और आप से ब्यहार चालेंगी बस तब तक के लिए थोड़ा सा इंतिजार कीजिए पारस कोठारी मुंबाई आईबियन सेवन सीरियल नागिन में रौकी और शिवांगी की शादी हो रही है और भाबी आपको ये जान के हैरानी होगी कि उस शादी में तीन टाहिट की लोग आए हैं एक वो जो मस्ती मारने आए हैं दूसरे वो जो पेट भरकर खाना मारने आए हैं और तीसरे वो जो शिवन्या को मारने आए हैं अगे वो शुब घड़ी जब शिवांगी होगी रौकी की प्रीम्रतन धर्पायो प्रत मिलन की लायो प्रीम्रतन धर्पायो मैंने प्रीम्रतन धर्पायो और आज शिवन्या अपनी बेटी को दुलहन के जोड़े में सजाल ले जा रही है मंडप की ओर जहां शिवन्या है अंजान क्योंकि यामिनी ने बिचाया है शड़ी अंत्रों का जाल तभी तो खड़ी है घूंगट में यहां देखिए तो जड़ा अच्छे खासे बज रहे थे ढोल लेकिन अचानक होने लगा सपेरे के बीन कशो जिससे होने लगी शिवांगी मधोश अब शिवन्या को तो है मालूम इसलिए तो संभाल ली सारी बात और रस्म करवाने के बहाने से ले गई अपने साथ एक मिनिट हमें एक रस्म करना को बूले गई शिवन्या जी ये तो सोची समझीश साजिश है इसलिए तो घूंगट में छिपे सारे कातिल हैं जिन्होंने की है पूरी तैयारी ताकि जीत सके बाजी सोनिया शर्मा के साथ निहा पिलकवाल मॉंबाई आईवियन सेवन बहु हो तो गोपी बहु जैसी हो मतलब हमेशा यही सोचती है कि घर में दो पैसा कैसे बचे अब देखो ना सीरियल साथ निमाना साथिया में कोकिला जी की एनवर्सरी आ रही है लेकिन गोपी बहु नहीं चाहती है कि जगी और उर्वर्शी उस पार्टी में आएं अब रीजन चाहे जो हो मुझे लगता है कि धाई सो रुपे पर प्रेट के हिसाब से पान सो रुपे बचाना चाहा रही होंगी और क्या लोचा ही तो है गोपी को दी जा रही है कुछ ऐसी दवाई जिससे गोपी को जबर्दस नीन है आई जगी ने रखा गोपी का ख्याल और दवाई में मिलाई नीन की गोली की खुराग ताकि गोपी बिना डिस्टरबेंस करे जी भर कर आराम और बिमारी में भी ना करे उटकर कोई काम जगी बावाने और किसे ने कहा है कि दवाई में मिक्स करने के लिए और मैंने सोचे को उससे गोपी जल्दी ठीक होजेगी और वोजा के मैं मिक्स कर देता हूं जगी हुआ मस्त मगन तभी गोपी के पीछे पीछे जा पहुचा किचन पर यहां तो पहले से ही उर्वेशी ने दिया हुआ है धरना उसने गोपी से की रिक्वेस्ट की वो बहाना बना कर जगी को रखे घर से दूर क्योंकि कोकिला की है शादी की पचासफी सालगिरा जिसको देखकर जगी हो जाएगा सर्फिरा वो उनका प्लैन यह है कि कल उनके अनिवर्सिरी है हमारे फादर साब की जो मुझे पता नहीं है अब गोपी आ गई है जगी के कमरे में करने रिक्वेस्ट की कल कर आओ माता की दर्शन पर जगी को हो गई है टेंशन क्योंकि उसको पता चल गया है सबका इंटेंशन यह आओ मुझे पता चल गयन आधा टेंशन को संभालते संभालते गोपी नहीं भूली अपनी बेठिया तब ही लगा रही है काना जी से नीरा को ठीक रखने की गुहार संजीर चोधरी के साथ शिर्पी शवास्तव मुंबाई आईबियन सेवन बिग बॉस के घर में मची हुई है जंग आगे की खबर देखते हैं खबरी भावी की संग खबरी भावी अंदर होकर भी किसी को नजर नहीं आते हैं जल्दी की घर तुम्हारे पास आने वाले अगले सफता वाच मी ओर घर अनने वाच मी घर ने परिवर के ले करेंड़ तुम्हारे अजर फबिया अधर पू वाच रिवार केले फुजय करेंगे दुम्हार फुजय कर्दी है कि अधक तुवे नहीं हूए अश्टर समजगा ही कि मिनें इक अरग जो फिर मेरे को आपके बाते कि अब आपको तुनद एप्या करता है तुपेज करेंगे तुम टे शेल शुरू होती है कुग तुनद तुनक तुनक के बात करता है समझ मेरी बात को कर बच्वात कवरत रखा हुआ है नहीं जी मैंने रखा हुआ है सुबस्वाइब आप दोनों के लिए आपके खर से कुछ पिक्चर्स आई है और कुछ मिठाई है यहां दिखना नहीं चाहेंगे पिक्चर्स जी आपकी प्रमाशनों है जरूर आपी कि मैं है तैंक यह थपरी भावी कहिए तो सुनाओ, मैंने का बिटा सुनाओ, सुनिए फिर एक, दो, तीन, चार, पाट, छे, साथ, आठ, नो, तस, गुलाम बेगम बात्सा क्यूं वानी पर हो रहे हैं बिहान नाराज क्यूं वानी को सुना रहे हैं उल्टी सीधी बात भाई पता नहीं कैसा बिहान का गुस्सा है और कैसा है इनका प्यार एक पल में हो जाते हैं आग बबूला तो दूसरे ही पल अपना दल देते हैं वानी पर लुटा दरसल बिहान जा रहा है अदिती के कमरे में ये देखने कि वो ठीक है या नहीं और वानी रोक देती है बिहान का रस्ता क्योंकि अदिती सो रही है इसलिए आप बाद में कर लेना उसका हाल पता एक तरफ चल रहा है इनका प्यार और तकरार तो वहीं दूसरी तरफ बिहान करना चाहते हैं कि ये वानी नहीं बलकि थपकी ही है इसलिए वो कर रहे हैं जी तोड़ कोशिश जहां सभी घरवाले कर रहे होते हैं नाश्ता तो वहीं बिहान लेकर आते हैं एक तस्वीर लगता है अब खुल जाएगा वानी का राज एक बार कुछ तो शॉक लगा कि ओशेटी कौन है और समझ में नहीं आ रहा है क्यों बताँ तुम्हें में में मन में कैचल रहा है तो तो मुझे यहीं लग रहे है कि मैं बोलू किया मैं बार बार दुरू जी को देख रहे हूं और सोच रहे ह अब पकड़ी जा चुकी हूं में अब कच्छू नहीं हो सकता और यह तस्वीर है वानी ओब्रॉय की जी हां वानी ओब्रॉय जिसका नाम लिया है थपकी ने अब तो लगता है वानी बनी थपकी का पूट जाएगा भांडा भाई इस बार तो लगता है थपकी की असलियत आही जाएगी सब के सामने क्योंकि इस बार बिहान लेकर आये हैं ऐसा सबूत जिसे जुटला पाना है मुश्किल चलिए देखते हैं अब कहानी में आता है गौन साथ ट्विस्ट बिहान और थपकी में गौन मारता है है ट्रिक संजीव चौधरी के साथ गितिकापन मुंबाई आइबिन सिविन जो सिर्या यह घुटट एक एक पिढ लगी हो गई है अब देखो अब में कब लेकर वता है वी ऐक भात कहूं जिसकाप से इस इतर्ट इंड प्रॉल्म आती रहतीं है ना मुझे लगता है इस सेरेयल का नाम यह मछब आखि यहम यह मुसीबते पलना तो घर में चल रही है एक और जश्न की तयारी ना जाने कितनी बार करेंगे रमनिश्दा शादी क्या इनकी मत गई है मारी रिकार्ड बनाने वाले हैं हमारे माबाब सत्तर बार शादी राके शेरवानी को लेकर हुई बहस मदरासी शादी में नहीं पहनते हैं शेरवानी ये रसम नहीं होगी टस से मस कपड़े चाहे जो भी हो पर संगी तो है हर शादी की शान इसलिए यहां हो रहा है बच्चों के बीश में जगड़ा जिसके लिए कसली है इन्होंने तीर कमान अब सवाल ये कि रमन है पंजाबी और इशिता मदरासी तो कैसे होगी संगीत की रसम और कौन लेगा पंगा लेने का चांस इसलिए यहां होगा भंगड़ा और मदरासी डांस यानि की जो मदरासी है वो करेंगे भंगड़ा और जो पंजाबी है वो थिरकाएंगे साउथ इंडियन म्यूजिक पर अपने कदम यही तो है इस शादी का चालेंज फिल्हाल तो भंगड़ा परिवार में है खुशी और जशन का महौल वहीं मड़ी के घर पर भी सब ने किया शादी का चालेंज अपने अपने रास्ते और अपनी अपनी और पारस कुठारी के साथ शिल्पी शिवास्तव मूंबाई आईबियन सेवन कि आज का लुकित बच्चे बाप रे बाप हमारे पड़ोस में तो उसकी पिता जी उसे सब्हाय लग गए कोई बात नहीं अगर तुम फेल हो गए तो वो क्या है ना जब किसमत में तुमारे पास होना लिखा ही नहीं था तो तुम कैसे पास हो जाते है याड़का बोला मैं आप दीचे मैं बच्पुश्ण आपसे क्या था आप मेरे कम किताईजी से मैंने उनसे सिर्फ वही का जो पी सच है सच मैं मैंने आज़्टक ऐसी मादी देखी जो पनी आद असे बेड़ी की कुश्यों करना हुद आपके हिम्मक है सुई मेरे बार में ये कहते हैं कि जबान से निकले हुए शक्त और कमान से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं आपा जिंदगी के दूप में तो आचल के छान आई खुद को जला के अपने फूल को बचाते आई आज से मर की परवर इशपर उठा Дिये हैं प्रेम ने सवार प्रेम ने साभित कर दिया है सिमर को एक बूरी मा ठैसे मेरे बार में ये कहने की क्या सामप्च चु नचाहते आप मेरे बच्चे मेरी सिंदगी है मेरा गुरूर है लड़के वाले देखते हैं तैंजली को और सिमर ने कुछ ऐसा उनको कह दिया जिससे वो लोग बिना जवाब दिये चले गए So I'm very furious about it and I'm shouting at सिमर के किसने दुख की अगनी डाली पंजर हो गए खेत सिमर ने अंजली का सच उसके होने वाले ससुराल में क्या बताया कि सभी ने उसे बुरी मां साबित कर दिया और तो और खुद अंजली ने भी अपनी मां को ठहरा दिया जिम्मिदार लेकिन सिमर नहीं रही इस बात चुप सिमर ने भी दिया प्रेम को जवाब और बोल दिया कि ना करे है मत उनकी ममता पर सवाल उठाने की मेरा गुरूर है नहीं जी मतलब सिमर की जिन्दगी में है टेंशन बड़ा और अब तो प्रेम ने भी सिमर को कर दिया घरवालों के सामने संजीव चौधरी के साथ प्रिया जोहान मुंबाई आई बिन सेवन आज कल की लड़िकिया अपना काम निकल वाने के लिए बड़ी मीठी मीठी बाते करती है और आदमी उसमें फस भी जाता है कल एक लड़िकी ने रिक्ष्यवाले को पकड़ लिया मंदिर जाओगी आदम आए जाए दिल तेरी जानिव आना जाना लगता है वाजिब दिल मुसाफिर है तेरे इश्क में प्यार की होने लगी है शुरुआत सूरज के दिखने लगे हैं जुजबात तभी तो दुश्मन बैठे है साथ जी हाँ कुछ यही हो रहा है चकोर और सूरज के साथ क्योंकि आज सूरज लेकर आए हैं चकोर को दिनर पर तो चकोर भी आ गई सूरज संग अपनी दुश्मनी भूलकर एक जगा पर सूरज बैठके ड्रिंक कर रहा है और वहाँ पर ही चकोर जो है थी वहाँ पर और बेहोश हो जाती है तो करवा चौत वाले दिन उसके हाथ से पानी पी लेती है और सूरज बोलता कि तुमने कुछ खाया पिया क्यों नहीं है और वो बोलती है कि मैं परिशान इसलिए मैं नहीं खाया तो मोला कि चलो मैं तुमें कहीं पर खिलाने ले जाता हूं लेट बहुत हो गया तो धाबे पर चलते है और उस तरह हम यहां पहुंच गया तो को ने दो दिन से खाना नहीं हो तो बेहोश हो जाती सूरज की बाहू में अब देखेंगे तो इसलिए सूरज कहता है कि चलो में तुमें खाना खिलाता हूं तो बस यह है दिल क्यों यह मेरा शोर करे इधर नहीं वह धर नहीं प्रेरी और चले भाई फिकर होने लगी है तो प्यार भी जल्द ही हो जाएगा लेकिन ये क्या अच्छा खासा चकोर सूरज थे साथ जहां बीच में कमल नाराएं जीने आकर बिगार दी बार कमल नाराएं तो पूरें पीचे देखो वो यहां आ रहे लेकिन चकोर तो अपनी है ही स्मार्ट जिसने सही मौके पर मारा चौका और टेबल के नीचे घुसकर समहल ली बात और बच गए दोनों इस बार भाई आज तो बच गई जान हम तो कहेंगे समहल कर रहेगा अगली बार क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि कमल नाराएं जी हैं कितने खतर नार आलोग मिश्रा के साथ निहा पिलकवाल मुंबाई आइपिन सेवन पती-पत्री के बीच की नोग जोक सुनने में बड़ा मसा आता है भाई मुझे तो कल एक पत्री ने अपने पती से बोला कल तुम नीन में मुझे उल्टा सीदा क्यों बोल रहे थे पती बोला अरे नही नहीं डालिंग वो तुमारा वहम था कैसा वहम यही कि मैं नीन में थ सीरियल की फटा-फट खबरों की करते हैं शुरुआत जुसमें सबसे पहले दिखाते हैं आपको सीरियल भावी जी का हाल जहां एक बार फिर सासुमा के कहने पर अंगूरी जी को करना पड़ा कुछ ऐसा कि लड़ू के भाया को बिना कुछ खाए जाना पड़ा घर से बाहर बावी जी के बाद देते हैं आपको एक और अफडेट क्यूंकि मुंबाई के लौंज में इस बार प्रफॉर्म करते दिखे बिग बॉस फेम सुयाश जिसको देखने पहुंचे टीवी के कई स्टास तो भाई जिस प्रकार उडान से पहले सीट की पेटी बान ली जाती है उसी प्रकार अगली खबर से पहले अपने आखो पर चश्मा पहन लीजिए क्योंकि अगली खबर इतनी चमकदार है कि आखे चौन दिया सकती है एको ना भाई साब कितने बुरी तरह से मारे है सुचा दिया है मार मार के रह क्यों मारा मन्ने ना मारा था हुए जित्ता बबिता ने मारा है सुर्वा दिनना करी थी पपपा मना कुतिया कह रहा था बबिताना कमीनी हम ना बबिता देतो चाहिए मैं हमिस्सा यो सोच के रुता रहा कि छोरा होता तो देश के लिए कुस्ती मैं गोल्ड लगता हूँ यो बात मेरी समझ में ना ही कि गोल्ड तो गोल्ड होता है छोरा लावे या छोरी अपाण दूँ और वो चीछ जो पहलवानी सिनका ध्यान अठावेगी मैं उसने अठादियोंगा होतों की पहलवनी अब तंकलोंगा हहाँ अजे एक बाद हमें सजाद रखना बेट्टा कर सिलवर जितती ही तो आज नहीं तो कल लोग तरन्या भूल जावेंगे कोड जित्ती तो मिसाल बन जावेंगे जल जित्ता और मिसालें दीज जाती है बिट्टा बूली नहीं जाती तो भाबी जी वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का जो अर्ज किया है कि देवर भाबी का रिष्टा ऐसा है जिसकी चर्चा हर और है और जाओ सबसे पहले उसके साइन लेके आओ जिसने मेरे हाथ पे लिखा है मेरा बाप चोट है सीरियल नाम करण में हो रही है बरखा की महंदी पूरे रिती रिवास के साथ हमारे देश की यही खासियत है रिती रिवास मतलब बच्चा पैदा होते ही उसके अंदर रिती रिवास छूज दिया जाता है हमारे परोस में एक लड़का है उसके अंदर रिती रिवास इतना ठूसा हुआ है कि अगर वो इंग्लीज फिल्म भी देखने जाएगा ना तो भी मम्मी के पैर चुने जाता है बच रही है ढोलक हो रहा है नाजगाना अरे भाई खुशिका है महाल क्योंकि जल पड़ा जाएगा आशा और आशीश का निकाह नामा अशीश जड़ा पड़ा क्या बाद है तालिया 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 इतने सालों से अकेले पन का दुख जहल रही आशक हो आशीश आखिरकार मिलने जा रहा है रिष्टे में जाय था और इसलिए अवनी की बदॉलत होने जा रही है दोनों की शादी और चमकने जा रहा है दोनों का लव अवनी एस मैनेश्ट तो गेट आशीश और आशा तो गेट मैरेड और बड़े खुबसूर तरीके से बड़े मज़ेदार तरीके से उसने कैसे वह हसल किया है वह आपको देखने मिलेगा और अब उसकी तयारी होने वाली है और अवनी अखेले शायद पहली ऐसी लड़की ह जो अपनी ममी पापा की शादी करवा रही है लेकिन इस शादी में भी है ट्विस्ट क्योंकि आशा है मुस्लिम और आशीश है हिंडू इसलिए शादी के रीती रिवाजों को लेकार आशा की मा को है काफी बड़ा कंफ्यूजिन लेकिन जनाब अपनी अवनी है ना उसने निकाल लिया स्वालियूशिद और शुरू करदी तयारी कि हिंडू के साथ साथ मुस्लिम नीती रिवाजों से भी होगी आशा आशीश की शादी फिलार मैंने प्लानिंग किये कि बहुत सारा डेकोरेशन होगा स्टेज बंदेगा हम धोलक वाले आएंगे और बहुत कुछ आएगा और हमारी मुमी पापा की शादी जो अपनी का ड्रीम है वो पूरा होने जा रहा है तो अपनी बहुत खुश है उसने अपने हाथों से इ कि शादी हो बिना किसी मुश्किल के समाथ अलोग मिश्रा के साथ प्रिया जोहान मुंबाई आईबिन सेवें भाबी जी आजकल सोशल नेटवर्किंग का वर्चस हो है लोग एक दूसरे को फेस्बुक पे डूण रहे हैं लेकिन परसली मेरा ये मानना है कि जिन्दगी में इंसान को ऐसा गाम करना चाहिए जिससे लोग उसे फेस्बुक पे नहीं गूगल पे डूणने है वह क्या है भाबी आप मुझे भी गूगल पे डूण सकते हो तो भाबी जी फिलाल तो वक्त उचला है मेरे जाने का लेकिन जाने से पहले यही कहेगा भाबी तेरा देवर दिवाना भाबी जी कल फिर मुलाकात होगी भर-बर के स्पेशल खपरों के साथ तब तक अपना खयाल रखना हागी तेरा देवर दिवाना